Hello friends, welcome to LK ACADEMY. I am Akash Mehta. आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स दिसंबर थर्ड वीक के। Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently department of space and department of agriculture के द्वारा एमओयू साइन किया गया है टू डेवलप कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम। इसके बारे में बात करते हैं, बराबर ना। सबसे पहले मुझे ये बताओ कि डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है? Department of agriculture ministry of agriculture and farmers welfare के अंडर में काम करता है। डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है? Ministry of agriculture and farmers welfare. उसके मिनिस्टर कौन है? नरेंद्र सिंह तोमार। नरेंद्र सिंह तोमार, बराबर ना, राइट। और डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में काम करता है? तो वो कोई भी मिनिस्ट्री के अंडर में काम नहीं करता, वो डायरेक्टली पीएम मोदी उसको हैंडल करता है, राइट। तो अभी रिसेंटली एमओयू साइन किया गया है किसके किसके बीच में? डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर और डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है। एमओयू क्यों साइन हुआ है? क्योंकि एक डिसीजन सपोर्ट सिस्टम डेवलप करनी है, उसका नाम क्या है? कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम, राइट। चलो इस न्यूज़ के बारे में देखते हैं। देखो, जैसे हमने हेडलाइन पढ़ी कि भाई दो डिपार्टमेंट के बीच में अभी एमओयू साइन किया गया है। डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस ने डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के साथ पार्टनरशिप की है, डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के साथ, राइट। अभी डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर ने क्यों पार्टनरशिप की है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के साथ? क्योंकि उसको कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम डेवलप करना है। क्या डेवलप करना है? कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम उसको डेवलप करना है। किसको? डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर को, राइट। अभी ये कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम नाम से ही पता चलता है कि भाई ये सपोर्ट सिस्टम डिसीजन लेने में मदद करेगा और किसको मदद करेगा? फार्मर्स को मदद करेगा। हमको पता है कि भाई इंडिया के अंदर अनइवन मानसून होता है, तो अगर फार्मर्स को अवेयर किया जाए कि भाई इस साल ऐसा मानसून होगा तो प्लीज़ आप उसके अकॉर्डिंग आपके क्रॉप को ग्रो कीजिएगा, राइट। उसके अलावा फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर बाढ़ आने की शक्यता है, एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर एटमॉस्फेयर ऐसा रहेगा, अगर किसानों को ये पहले से ही पता चल जाए, बराबर उनको अवेयर किया जाए, तो वो उस हिसाब से अपना प्लानिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे किसानों को अवेयर करने के लिए एक डिसीजन सपोर्ट सिस्टम बनाने की बात चल रही है और इस सपोर्ट सिस्टम बनाने के लिए किसका यूज़ किया जाएगा?
जियो स्पेशल टेक्नोलॉजी का। जियो स्पेशल टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा, right. Geo spatial technology, geo spatial technology मतलब सैटेलाइट्स का यूज़ किया जाएगा, सैटेलाइट्स के डेटा का यूज़ किया जाएगा, सैटेलाइट्स के द्वारा जो डेटा भेजा जा रहा है मतलब उसका, उस डेटा का यूज़ किया जाएगा, राइट। तो इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे ये कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम बनाने के लिए डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के द्वारा एक सैटेलाइट भेजा गया है। उस सैटेलाइट का नाम क्या है? RISAT one A, radar imaging satellite one A. उसका नाम क्या है? Radar imaging satellite one A, RISAT one A एक सैटेलाइट भेजा गया है। ये सैटेलाइट स्पेशली क्यों भेजा गया है? एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टीज़ का वो इमेजेस कैप्चर करता है, हाई रिजोल्यूशन इमेजेस कैप्चर करता है, बराबर ना। और वो अपना डेटा, ये रिसेट वन ए के द्वारा जो भी डेटा सेंड किया जाता है वो कौन रिसीव करता है? ये वेदास करती है। वेदास एक संस्था का नाम है, एक डेटा सेंटर का नाम है, visualisation of the earth observation data and archival system, VEDAS, बराबर ना। वो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस का एक डेटा सेंटर है, उसके द्वारा रिसेट वन ए जो सैटेलाइट भेजा गया है, बराबर, उसका डेटा रिसीव होता है। तो एक तो ये डेटा का उपयोग किया जाएगा, ये सैटेलाइट जो भेजेगा वो डेटा का उपयोग किया जाएगा। दूसरा कौन सा डेटा? दूसरा डेटा है मोस्डेक। मोस्डेक क्या है? तो meteorological and oceanographic satellite data archival centre, ये भी एक डेटा सेंटर है मोस्डेक। ये डेटा सेंटर कौन ऑपरेट करता है? आईएमडी, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। ये संस्था वही है कि जो फोरकास्ट करती है कि भाई, अ, चार या पाँच दिन के अंदर कोई एक पर्टिकुलर कोस्ट के ऊपर बाढ़ आने वाली है, राइट, अ, अ, साइक्लोन आने वाला है, राइट। तो ये जो फोरकास्टिंग कौन करता है? इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। तो इसके लिए वो डेटा का यूज़ करता है, सैटेलाइट्स के डेटा का। और ये उसका डेटा सेंटर कौन सा है? मोस्डेक। तो मोस्डेक के अंदर जो डेटा र-, अ, रहा हुआ है उसका यूज़ किया जाएगा। उसके अलावा तीसरा पोर्टल है, तीसरा डेटा सेंटर है भुवन। भुवन इसरो के द्वारा डेवलप किया गया है। और ये भुवन डेटा सेंटर के अंदर कौन सा डेटा है? तो स्वामित्व स्कीम के अंदर, स्वामित्व स्कीम नाम सुना होगा आपने, मैंने बहुत बार डिस्कस किया है करंट अफेयर्स के लेक्चर्स के अंदर। स्वामित्व का फुल फॉर्म क्या है? Survey of the villages and mapping it with improvise technology of the village area. Svamitva scheme के अंडर में फार्मर्स को प्रॉपर्टी कार्ड दिया जाता है। क्या दिया जाता है? Property card. प्रॉपर्टी कार्ड कैसा प्रॉपर्टी कार्ड? कि फार्मर्स के पास जितने भी लैंड होल्डिंग है उसको मेज़र किया जाता है ड्रोन के द्वारा, सैटेलाइट के द्वारा, फिर उसका एक डेटा बनाया जाता है और ये डेटा एक पोर्टल पे र-, रखा जाता है। कौन सा पोर्टल? भुवन पोर्टल। और, अ, उसके अलावा प्रॉपर्टी कार्ड के माध्यम से फार्मर को दिया जाता है, बराबर ना। टोटल ये भुवन पोर्टल के अंदर सिक्स लाख विलेजेस के जो फार्मर्स हैं उनके प्रॉपर्टी का डेटा रहा हुआ है। तो ये डेटा का यूज़ करके, मोस्डे के अंदर जो डेटा रहा है उस डेटा का यूज़ करके, उसके अलावा ये वेदास के द्वारा जो रिसीव किया जाता है डेटा रिसेट वन ए के द्वारा, बराबर ना, तो उस डेटा का यूज़ करके, ये तीनों तीन डेटा का यूज़ करके यहाँ पे ये डिसीजन सपोर्ट सिस्टम बनाया जा रहा है डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा। और उसका नाम क्या है? कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम। तो आई थिंक आपको ये समझ में आया होगा, राइट फ्रेंड्स? ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently UN conference and trade and development एक संस्था है यूएन की, उसके द्वारा एक रिपोर्ट लॉन्च किया गया है। उस रिपोर्ट का नाम क्या है? ग्लोबल ट्रेड अपडेट, दिसंबर 2022 का ये रिपोर्ट है, राइट। और इस रिपोर्ट ने क्या प्रोजेक्ट किया है कि इसने प्रोजेक्ट किया है कि an increase in the value of the global trade by about 12% to an estimated 32 trillion dollar in 2022। कि 2022 के अंदर कितना ग्लोबल ट्रेड होगा? 32 ट्रिलियन डॉलर का। ट्रेड के अंदर दोनों चीज़ आ गई, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों, बराबर ना। और कितना 2021 के कंपैरिजन में कितना ट्रेड वैल्यू इंक्रीज होगा? 12%, बराबर। ऐसा प्रोजेक्शन किया जाता है ये UN conference on trade and development के द्वारा, बराबर ना। इंपॉर्टेंट संस्था है, इसलिए आपके लिए रिपोर्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, बराबर ना, राइट। अभी इस रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं। Trade in the merchandise goods is expected to soar 25 trillion dollar in 2022 and increase of the 10% as compared to the 2021, बराबर। देखो ओवरऑल ट्रेड कितना बढ़ा है? 12% ओवरऑल ट्रेड, और कितना हुआ है? 32 ट्रिलियन डॉलर 2022 के अंदर, ऐसा एक्सपेक्टेड है, बराबर ना, राइट। और उसमें से ये 32 ट्रिलियन डॉलर का जो ट्रेड हुआ है उसमें से 25 ट्रिलियन डॉलर गुड्स के अंदर होगा, गुड्स के अंदर होगा। और ये कितना इंक्रीज हुआ है 2021 के कंपैरिजन से? 10%, राइट। और बाकी का जो 7 ट्रिलियन डॉलर है, बराबर ना, वो कहाँ, कौन, कौन सी सेक्टर के अंदर? सर्विस सेक्टर के अंदर ट्रेडिंग होगा। और ये कितना ग्रो होगा? 15% ग्रो होगा, बराबर ना, राइट। ऐसा प्रोजेक्शन किया जा रहा है, बराबर ना। तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अभी recently UN conference on trade and development अभी जो ये रिपोर्ट लॉन्च किया उसके अकॉर्डिंग, अ, 2022 के एंड तक, बराबर, कितना ट्रेडिंग होगा? 32 ट्रिलियन डॉलर, उसमें से गुड्स के अंदर 25 ट्रिलियन डॉलर और सर्विस के अंदर, अ, 7 ट्रिलियन डॉलर, बराबर ना। गुड्स के अंदर 10% इंक्रीमेंट होगा, सर्विस के अंदर सेवन परसेंट, अ, से-, 15% इंक्रीमेंट होगा और बाकी ओवरऑल ट्रेडिंग के अंदर 12% इंक्रीमेंट होगा, राइट, ओके। अगर मैं संस्था के बारे में बात करूँ UN conference on trade and development, तो ये उसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? रेबेका ग्रीनस्पैन, जो first women and Central American to serve as a UN conference on trade and development secretary general, बराबर ना। पहली वुमेन जो इस संस्था के सेक्रेटरी जनरल है रेबेका ग्रीनस्पैन, उसके मेंबर स्टेट्स है one twenty, one ninety five, उसका हेडक्वार्टर है जिनीवा स्विट्जरलैंड के अंदर, बराबर ना, ओके। अगर मैं इंडियन सिनेरियो की बात करूँ कि India recorded a trade growth in quarter 3 of 2022 with a 26% year on year import growth. अगर मैं क्वार्टर 3 के बारे में बात करूँ, मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर के अंदर इंडिया का ट्रेड ग्रोथ कितना बढ़ा है? 26% इंपोर्ट ग्रोथ हुआ है और 3% एक्सपोर्ट ग्रोथ हुआ है। और in the case of the services, बराबर ना, 49% इंपोर्ट ग्रोथ हुआ है और 35% एक्सपोर्ट ग्रोथ हुआ है, बराबर ना, राइट। तो ये थोड़ा सा डेटा आपको ध्यान में रखना है। ओके फ्रेंड्स, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली एक संस्था इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा एक इंडेक्स तैयार किया गया है, world wide cost of the living index.
वर्ल्ड की मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी कौन सी है, कहाँ पे कॉस्ट ऑफ द लिविंग सबसे ज़्यादा है, उसका एक इंडेक्स तैयार किया गया है, किसके द्वारा? इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा, राइट। टोटल फ्रेंड्स 199 कंट्रीज़ का सर्वे किया गया है, कितनी? सॉरी, टोटल 172 कंट्रीज़ का सर्वे किया गया है, 172, राइट, ये इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। और उसमें से most expensive city in the world किसको ये दर्जा दिया गया है? सिंगापुर और न्यूयॉर्क को। और तीसरे नंबर पे कौन है? तेल अवीव, जो कहाँ की सिटी है? इसराइल की सिटी है। फोर्थ नंबर पे हांगकांग और फोर्थ नंबर पे लॉस एंजलिस, राइट, वो यूएसए से बिलोंग करती है, लॉस एंजलिस, बराबर। तो आपको अगर टॉप फोर सिटीज़ पूछा जाए according to the Economist Intelligence Unit, बराबर ना, world cost of the living index के अकॉर्डिंग वर्ल्ड की सबसे एक्सपेंसिव सिटी कौन सी है? न्यूयॉर्क और सिंगापुर। थर्ड नंबर पे तेल अवीव जो इसराइल की सिटी है। फोर्थ नंबर पे हांगकांग और लॉस एंजलिस जो यूएसए से है, बराबर, हांगकांग, हांगकांग सिटी हांगकांग से बिलोंग करती है, बराबर ना, राइट, ओके। अगर मैं ये सिंगापुर की बात करूँ तो लास्ट दस साल के अंदर आठ बार ये सिंगापुर वर्ल्ड की सबसे बड़ी, सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी की लिस्ट में वो टॉप में है। न्यूयॉर्क पहली बार इस लिस्ट के अंदर टॉप में आई है और 2021 का जो एडिशन था उसके अंदर तेल अवीव जो इसराइल की सिटी है वो टॉप पे आई थी, बराबर ना, तो आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे टोटल 172 सिटीज़ का सर्वे किया गया है, उसमें इंडियन तीन इंडियन सिटीज़ का भी सर्वे किया गया है। कौन कौन सी? अहमदाबाद, बेंगलुरु, बेंगलुरु और चेन्नई, ये तीन इंडियन सिटीज़ का भी सर्वे किया गया है। और उसमें से अहमदाबाद का रैंक आया है वन सिक्सटी फिफ्थ, बेंगलुरु का रैंक आया है वन सिक्सटी फर्स्ट और चेन्नई का रैंक आया है वन सिक्सटी फोर, बराबर ना। तो अगर मैं पूछूं कि भारत की सबसे बड़ी, सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी कौन सी है, तो बेंगलुरु, और उसका ग्लोबल लेवल पर रैंक कौन सा है? वन सिक्सटी वन, राइट। तो यहाँ पे भारत की तीन ही सिटीज़ का सर्वे किया गया था, बेंगलुरु, चेन्नई और अहमदाबाद, बराबर, और उनके रैंक रेस्पेक्टिवली 161, 164 और 165 है। अगर मैं लास्ट, मतलब ये 172 सिटीज़ के अंदर सबसे कम एक्सपेंसिव सिटी की बात करूँ तो वो डमास्कस करके है, जो सीरिया की, डमास्कस सीरिया की, बराबर, उसका रैंक 172 आया है, बराबर, सबसे लास्ट। उसके पहले है लीबिया की त्रिपोली और तेहरान की, मतलब ईरान की तेहरान सिटी, बराबर, एकदम परफेक्ट, ओके। तो ये सिटीज़ आपको ध्यान में रखनी है, बराबर ना, ओके। अगर मैं ये world cost of the living index के बारे में बात करूँ तो जैसे मैंने आपको बताया टोटल 172 सिटीज़ का यहाँ पे सर्वे किया जाता है, बराबर ना। और द ये सर्वे कब किया गया था? अगस्त और सितंबर 2022 के अंदर किया गया था, बराबर ना। Compares more than 400 individual prices across over the 200 products and services in 172 cities globally. ये सिटीज़ के अंदर टोटल 400 इंडिविजुअल प्राइसेस को कंपेयर किया गया है और 200 प्रोडक्ट्स के 400 प्राइसेस को यहाँ पे कंपेयर किया गया है, बराबर ना, 172 सिटीज़ के अंदर, बराबर। And the report predicts that the price increase are set to ease in 2023। ये जो प्राइस इंक्रीज जो हुआ है इन्फ्लेशन की वजह से अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर, वो 2023 के अंदर थोड़ा सा कम होगा, राइट। तो जस्ट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। 172 सिटीज़ का सर्वे। सबसे एक्सपेंसिव सिटीज़ हैं सिंगापुर और न्यूयॉर्क, राइट। और थर्ड नंबर पे तेल अवीव है, फोर्थ नंबर पे लॉस एंजल्स और हांगकांग है। लास्ट, लास्ट नंबर पे डेमेस्कस है, बड़ा सीरिया से बिलोंग करती हो। और इंडिया की 3 सिटीज़ का सर्वे किया गया है, चेन्नई, बेंगलुरु और अहमदाबाद, बराबर। और तीनों के आपको रैंक याद में रखना है, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है, छोटी सी न्यूज़ है कि अभी रिसेंटली डब्ल्यू एच ओ के द्वारा global centre for the traditional medicine अभी एस्टेब्लिश किया गया है। कहाँ पे? जामनगर, गुजरात के अंदर, to emerge as a centre of the global wellness. अभी ये global centre for the traditional medicine की अगर बात करूँ तो W H O global centre of the traditional medicine is an outpost centre of the W H O headquarter funded by the government of the India. It will help establish a strong linkages among the member states of the W H O. अगर ये सेंटर की अगर बात करूँ तो ये किसके ऊपर फोकस कर रहा है? ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर। ट्रेडिशनल मेडिसिन मतलब आयुर्वेदा, यूनानी, नेचुरोपैथी वगैरह, राइट। तो ये ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर पॉलिसीज़ वगैरह, आर एन डी वगैरह, इसको ग्लोबल लेवल पे उसको इम्प्लीमेंट करवाएगा, राइट। और ये डब्ल्यू एच ओ की पहली ऐसी सब्सिडरी है कि जो डब्ल्यू एच ओ के हेडक्वार्टर के बाहर एस्टेब्लिश की गई है। कहाँ पे? जामनगर, गुजरात के अंदर, बराबर ना। और उसके अंदर इंडिया के द्वारा इन्वेस्टमेंट किया गया है कितना? 250 मिलियन डॉलर का। कितना? 250 मिलियन डॉलर का। यहाँ पे जो लैंड प्रोवाइड की गई संस्था को एस्टेब्लिश करने के लिए, उसके अलावा 10 साल तक ऑपरेटिंग कॉस्ट कौन प्रोवाइड करेगा? इंडिया करेगा, राइट। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से डब्ल्यू एच ओ का ये जो global centre for the traditional medicine है वो कहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया है? जामनगर, गुजरात। डब्ल्यू एच ओ का पहला हेडक्वार्टर जो उसकी हेडक्वार्टर से बाहर है, पहला सब्सिडरी। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनीवा, स्विट्जरलैंड के अंदर, राइट। एंड तीसरी बात कि ये सेंटर ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर ग्लोबल लेवल पे पॉलिसीज़ वगैरह इंप्लीमेंट करवाएगा, राइट, ओके। और इंडिया के अंदर ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर कौन सा मिनिस्ट्री फोकस करता है? मिनिस्ट्री ऑफ आयुष फ्रेंड्स, बराबर ना। और कौन है minister of AYUSH? Sarbananda Sonowal, okay. चलो हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently ministry of tribal affairs ने इम्प्लीमेंट किया है scheme of the development of the particularly vulnerable tribal groups. अभी ये स्कीम क्या है सबसे पहले ये समझते हैं कि scheme of the development of the particularly vulnerable tribal groups, बराबर ना। तो इस स्कीम को समझने से पहले हम ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स क्या है, कितने ग्रुप्स है ऐसे, कहाँ कहाँ पे है, इसके बारे में देखते हैं।
अगर मैं पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स नाम से ही पता चलता है, ये जो एक ट्राइबल ग्रुप्स है और वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स है, मतलब वो अबाउट टू, अ, एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, मतलब वो लुप्त होने वाले हैं। तो उनको यहाँ पे और उनके एग्जिस्टेंस के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए यहाँ पे स्टेप लिए जा रहे हैं, बराबर ना। तो टोटल ऐसे इंडिया के अंदर 75 पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स को आइडेंटिफाई किया गया है 18 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के अंदर, बराबर ना, राइट। और they are eligible for the all the development and welfare schemes that are available to the all the citizens of India, बराबर ना। तो इन ग्रुप्स को आइडेंटिफाई करके अभी उनके डेवलपमेंट के बारे में यहाँ पे सोचा जा रहा है, राइट। ओके, अभी स्कीम के बारे में देखते हैं। तो ये जो स्कीम जो लॉन्च की गई है, बराबर ना, उस स्कीम का मेन ऑब्जेक्टिव है कि जो हैबिटेट, ये ट्राइबल ग्रुप्स का जो हैबिटेट है ना, उसको डेवलप करना है। हैबिटेट मतलब उनके आसपास की जो चीज़ें हैं उसको डेवलप करना। ये ट्राइबल ग्रुप्स जहाँ पे रहते हैं उसके, उनके आसपास की जो चीज़ें हैं उसको डेवलप करना। अब कौन कौन सी चीज़ें, like education sector, housing sector, livelihood, उनका लाइवलीहुड इंप्रूव करना, drinking water, agriculture development, road, health, installation of the non conventional sources of the energy for the lighting purpose, conservation of the culture and traditional practices. तो उनका ये सब मिला के उनके हैबिटेट को डेवलप करना है ये स्कीम के अंदर, राइट। और ये किसके द्वारा लॉन्च की गई है? मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के द्वारा, बराबर। कौन है ministry of tribal affairs? Please आप, अ, ये होमवर्क करना, राइट, कि हमारे मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर्स कौन है, राइट। तो उनके द्वारा ये स्कीम लॉन्च की गई है, बराबर। ओके, उसके अलावा आपको एक स्कीम के बारे में पता होगा, scheme of the Eklavya model residential school. ये एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल नाम से ही पता चलता है कि ये रेसिडेंशियल स्कूल्स है और उसका model Eklavya model residential schools है। मतलब ये जो स्कूल्स है ना, वहाँ पे किसको एडमिशन दिया जाता है? एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को, शेड्यूल्ड ट्राइब्स कैटेगरी के। तो ये एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को अभी तक यहाँ पे एडमिशन दिया जाता था। अभी ये थोड़ा सा एक्सटेंड करके ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स को भी यहाँ पे, अ, अ, उनके जो बच्चे हैं उनको भी यहाँ पे एडमिशन दिया जाएगा, लेकिन कौन सी, अ, क्लासेस के अंदर? क्लास सिक्स टू ट्वेल्थ के क्लास के अंदर, बराबर ना, राइट। और उनके लिए रिजर्वेशन भी रखा गया है 5% seat in the each of the Eklavya model residential school for the particular vulnerable tribal groups के लिए, बराबर ना। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि अभी रिसेंटली ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स के लिए जो scheme for the development of them, ये स्कीम जो लॉन्च की गई है, बराबर ना, वो किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो भाई मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के द्वारा लॉन्च की गई है। उसके अलावा ये जो एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल ये जो स्कीम है वो कौन से मिनिस्ट्री के द्वारा इंप्लीमेंट होती है? मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल्स के द्वारा इंप्रूवमेंट इंप्लीमेंट होती है। उसके अंदर अभी ये इस ग्रुप, अ, इन ग्रुप को कितना रिजर्वेशन दिया गया है? 5% दिया गया है, बराबर ना, राइट। टोटल ऐसे कितने ग्रुप्स हैं इंडिया के अंदर? 75 ग्रुप्स है, ओके, जो अबाउट टू एंड, जो एक्सटिंक्ट होने को आया है, बराबर ना, उनको कंजर्व करना है, ओके।
ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली इंडिया ने होस्ट किया first G twenty finance and central bank deputies meeting under its G twenty presidency in the Bengaluru. सभी को पता है कि जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी 2023 की किसके पास है? इंडिया के पास है। और इस साल हमारी प्रेसिडेंसी के अंदर हम 265 मीटिंग्स होस्ट करने वाले हैं जी ट्वेंटी की, अलग-अलग 56 लोकेशंस के ऊपर। उसमें से पहली मीटिंग अभी रिसेंटली कहाँ पे हुई? बेंगलुरु के अंदर। कौन सी मीटिंग हुई? जी ट्वेंटी की फाइनेंस एंड सेंट्रल बैंक के डेप्यूटीज़ की मीटिंग हुई। तो उसमें इंडिया की तरफ से किसने चेयर किया? तो इंडिया की तरफ से चेयर किया डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के जो सेक्रेटरी है अजय सेठ, और उसके अलावा जो सेंट्रल बैंक के हमारे जो आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर है माइकल पात्रा, डॉक्टर माइकल पात्रा, उन्होंने इंडिया की तरफ से चेयर किया है, बराबर ना। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जी ट्वेंटी की पहली मीटिंग जो finance and central bank deputies की जो मीटिंग हुई उसको इंडिया की तरफ से किसने चेयर किया है? तो हमारे जो सेक्रेटरी है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अजय सेठ और हमारे जो आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर है माइकल पात्रा, उनके द्वारा ये इस मीटिंग को चेयर किया गया है। उसके अलावा आपको भी पता है कि भाई जी ट्वेंटी के प्रेसिडेंसी हम कहाँ से कहाँ तक, अ, होस्ट करने वाले हैं। तो फर्स्ट दिसंबर 2022 से लेके थर्टी नवंबर 2023 तक हम होस्ट करने वाले हैं। और इस, अ, अ, जो प्रेसिडेंसी का हमारा थीम क्या है? वसुधैव कुटुंबकम और one earth one family one future, बराबर ना। और इस मीटिंग का एम क्या है? इस मीटिंग का एम कि भाई हम as a president of the G twenty group हमारी इस साल की हमारी स्ट्रेटजी क्या रहेगी अलग-अलग सेक्टर को फाइनेंस करने की, हम किस तरीके से कौन से सेक्टर में ज़्यादा फाइनेंसिंग करेंगे, कौन से सेक्टर में कम फाइनेंसिंग करेंगे, ये जी जी ट्वेंटी के ग्रुप को हम शोकेस कर रहे हैं इस मीटिंग के माध्यम से और उनके, उनके सजेशंस ले रहे हैं, राइट, ओके। क्योंकि ओवरऑल हमको सभी ट्वेंटी कंट्रीज़ को साथ में मिलके चलना है, राइट, ओके। उसके अलावा इस मीटिंग के अंदर हम दो पॉइंट्स के ऊपर फोकस करने वाले हैं। पहला पॉइंट है कि strengthening the multinational development banks to address the shared global challenges of the twenty first century. Twenty first century के जितने भी ग्लोबल चैलेंजेस हैं उसको एड्रेस करने के लिए मल्टीनेशनल डेवलपमेंट बैंक को मजबूत करना है, उनके अंदर पैसा डिपॉजिट करना है ताकि वो लोन प्रोवाइड कर सके जी ट्वेंटी नेशंस को, ये जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जो चैलेंजेस है उसको फेस करने के लिए। अब ये मल्टीनेशनल डेवलपमेंट बैंक्स कौन सी होती है? Like World Bank, Asian Development Bank, New Development Bank, ये मल्टीनेशनल डेवलपमेंट बैंक है। हमारी नेशनल डेवलपमेंट बैंक भी है, कौन सी? नाबार्ड, सिडबी, ये सब नेशनल डेवलपमेंट बैंक है। फॉर एग्जांपल सरकार ने ऐसा ठान लिया कि भाई इस साल ग्रामीण क्षेत्रों को मुझे डेवलप करना है, तो सरकार किस में पैसा डालती है? नाबार्ड के अंदर, National Bank for the Agriculture and Rural Development के अंदर। फिर नाबार्ड बैंकों के अंदर पैसा डालती है और फिर बैंक एज कस्टमर को पैसा देती है।
सरकार ने ऐसा ठान लिया कि फॉर एग्जांपल इस बार स्मॉल इंडस्ट्रीज को डेवलपमेंट करना है, उनका डेवलपमेंट करना है, तो सरकार किसमें पैसा डालती है? सिडबी के अंदर। फिर सिडबी बैंक में पैसा डालती है और फिर बैंक कस्टमर को पैसा देता है। तो नेशनल डेवलपमेंट बैंक है। लेकिन मल्टीनेशनल डेवलपमेंट बैंक कौन सी होती है? World Bank, Asian Development Bank, New Development Bank जैसी ये जो इंटरनेशनल बैंक्स होती है जो अलग अलग कंट्रीज़ को लोन प्रोवाइड करती है। तो अगर उनमें पैसा होगा तो लोन प्रोवाइड करेगा ना, बराबर है। तो यहाँ पे उनको मजबूत करने की बात चल रही है। उसके अलावा दूसरा पॉइंट है role of the central banks in managing the climate risk and in the green financing. सबसे पहले तो ये ग्रीन फाइनेंसिंग क्या होता है? फाइनेंसिंग मतलब लोन और ग्रीन फाइनेंसिंग मतलब रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर लोन। तो यहाँ पे central bank, for example Bharat की सेंट्रल बैंक कौन सी है? आरबीआई। तो सेंट्रल बैंक का रोल कितना है ये ग्रीन फाइनेंसिंग को मैनेज करना, उसको डिफाइन करने का यहाँ पे इस मीटिंग का मेन ऑब्जेक्टिव है। तो ये दो गोल्स यहाँ पे डिसाइड किए गए, दो टॉपिक के ऊपर डिस्कशन किया जाएगा। फर्स्ट मीटिंग है जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी की इंडिया की, बराबर, और ये कहाँ पे हुई है? बेंगलुरु के अंदर। ओके, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली आर्टन कैपिटल के द्वारा एक पासपोर्ट इंडेक्स लॉन्च किया गया है। पासपोर्ट इंडेक्स 2022 किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आर्टन कैपिटल एक संस्था का नाम है। और इस पासपोर्ट इंडेक्स के अंदर इंडिया का रैंक कौन सा आया है? 66। और इसको टॉप किसके द्वारा किया गया है? यूएई के द्वारा। तो इस पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में बात करता है। सबसे पहले तो ये पासपोर्ट इंडेक्स क्या दिखाता है कि एक पर्टिकुलर कंट्री का अगर आपके पास पासपोर्ट है, राइट, तो उस पासपोर्ट के माध्यम से आप कितनी कंट्रीज़ के अंदर या तो वीज़ा फ्री जा सकते हो या तो फिर वीज़ा ऑन अराइवल वो आपको परमिट करता है। देखो फॉर एग्जांपल आपका, आपके पास इंडिया का पासपोर्ट है, तो आप इंडिया का पासपोर्ट अगर आपके पास है तो आप कौन सी कंट्रीज़ के अंदर वीज़ा फ्री जा सकते हो without permission of that country, और या तो फिर आप कौन सी कंट्रीज़ के अंदर वीज़ा ऑन अराइवल आप वहाँ पे पहुँच के वीज़ा निकलवाते हो तो भी आपको परमिट करता है। तो जितनी कंट्रीज़ के अंदर आप वीज़ा फ्री या तो फिर वीज़ा ऑन अराइवल जा सकते हो, जितनी ज़्यादा कंट्रीज़ आप इस पासपोर्ट के माध्यम से, इतना आपका पासपोर्ट स्ट्रॉन्ग, राइट। चलो अभी इसको समझते हैं कि फॉर एग्जांपल इस पासपोर्ट इंडेक्स के माध्यम, माध्यम से हमको क्या पता चलता है कि दुनिया के अंदर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पासपोर्ट किसका है? यूएई का। क्यों? क्योंकि यूएई के पासपोर्ट के माध्यम से टोटल 180 कंट्रीज़ के अंदर आप हैसल फ्री जा सकते हो। हैसल फ्री मतलब आपको वीज़ा निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 180 कंट्रीज़ में से 121 कंट्रीज़ के अंदर तो आपको वीज़ा निकलवाने की ही ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा 59 कंट्रीज़ के अंदर आपको वीज़ा ऑन अराइवल निकलवाना पड़ेगा। आपको यहाँ से निकलने से टाइम, निकलने का टाइम नहीं निकलवाना है, जब आप वहाँ पे पहुँचोगे तब आपको वीज़ा निकलवाना है। तो मतलब यूएई का अगर आपके पास पासपोर्ट है तो आप 180 कंट्रीज़ के अंदर हैसल फ्री और उसमें से 121 कंट्रीज़ के अंदर तो वीज़ा फ्री एंट्री और 59 कंट्रीज़ के अंदर आपको वीज़ा ऑन अराइवल आपको निकलना पड़ेगा, राइट। तो यूएई का पासपोर्ट इतना स्ट्रॉन्ग है। अगर मैं इंडिया की बात करूँ, अगर इंडिया की बात करूँ तो इंडिया का रैंक कौन सा है? 66। इंडिया का अगर आपके पास वीज़ा है तो आप 24 कंट्रीज़ के अंदर वीज़ा फ्री जा पाओगे। उसके अलावा 48 कंट्रीज़ के अंदर आप वीज़ा ऑन अराइवल आपको निकलवाना पड़ेगा, राइट। और आपको 126 कंट्रीज़ के अंदर वीज़ा निकलवा के जाना पड़ेगा, राइट। तो आपको पता चला होगा अभी। Second rank, second strongest passport किसका है? तो यूरोपियन कंट्रीज़ का, Germany, Sweden, Finland, Luxembourg, Spain, France, Italy, Netherland, Austria, Switzerland, along with the South Korea. Third strongest passport किसका है? यूएस का पासपोर्ट है। उसके अलावा UK, Denmark, Belgium, Portugal, Norway, Poland, Ireland, New Zealand, बराबर ना, ये थर्ड प्लेस के ऊपर है। और इंडिया का रैंक 66 है। और इंडिया के साथ कौन कौन सी कंट्री का रैंक है? गाम्बिया, घाना, उज्बेकिस्तान, तंजानिया, बराबर ना, ये सब कंट्रीज़ का रैंक है, राइट। समझ में आ रहा है फ्रेंड्स। अगर पाकिस्तान का पासपोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो पाकिस्तान के पासपोर्ट होल्डर्स वो वीज़ा फ्री जस्ट 10 कंट्री के अंदर जा सकते हैं। हम कितने कंट्रीज़ के अंदर जा सकते हैं? 24, राइट। सीरियन और इराकी पासपोर्ट होल्डर्स ओनली 8 कंट्रीज़ के अंदर वीज़ा फ्री जा सकते हैं, राइट। और अफगानिस्तान का पास, पासपोर्ट सबसे वीक है। अफगानिस्तान के पासपोर्ट अगर आपके पास है तो आप टोटल मिला के 38 कंट्रीज़ के अंदर आप वीज़ा फ्री जा सकते हो। मतलब वीज़ा फ्री मतलब वीज़ा फ्री और वीज़ा ऑन अराइवल, बराबर ना, राइट। ओके, अगर मैं पासपोर्ट इंडेक्स की जो मेथोडोलॉजी है उसके बारे में बात करूं तो टोटल 199 पासपोर्ट्स को यहाँ पे सर्वे किया गया है। उसमें से वन नाइन्टी, 193 तो यूएन की मेंबर कंट्रीज़ है और 6 टेरिटरीज़ हैं। कौन कौन सी? तो क्या चाइना की उसमें से 3 तो है, रिपब्लिक ऑफ चाइना का जो ताइवान है, ताइवान है, मकाओ जो स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन है चाइना का, हांगकांग वो भी स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन है चाइना का, कोसोवो, पैलेस्टाइन टेरिटरी और वेटिकन, बराबर ना। तो ये 6 टेरिटरीज़ हैं और 183 यूएन की कंट्रीज़ है, तो इनके पासपोर्ट को यहाँ पे सर्वे किया गया है, राइट। ओके, और यहाँ पे सर्वे कौन से बेसिस के ऊपर किया गया है? तो क्या मोबिलिटी स्कोर, मतलब कि कौन वीज़ा फ्री कितने, आप उस पासपोर्ट के माध्यम से कितनी कंट्रीज़ के अंदर वीज़ा फ्री जा सकते हो, कितनी कंट्रीज़ के अंदर आप वीज़ा ऑन अराइवल जा सकते हो, कितनी कंट्रीज़ के अंदर आप इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथोराइजेशन के माध्यम से जा सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथोराइजेशन मतलब आपके पास जस्ट सॉफ्ट कॉपी होगा, मतलब फॉर एग्जांपल आज आपने वीज़ा को अप्लाई किया, बराबर, और आपको 3 दिन के अंदर जाना है तो आपको यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में वो वीज़ा निकल आ जाएगा, बराबर, और वो भी वो कंट्री के अंदर, सामने वाली कंट्री के अंदर पर, परमिट होगा। तो कितनी कंट्रीज़ के अंदर आप इस टाइप का बराबर वीज़ा निकलवा के जा सकते हो, राइट, ये सब यहाँ पे मेज़र किया जाता है। उसके अलावा जो भी कंट्रीज़ के बीच में टाई हुआ है तो ये टाई ब्रेकर कौन बनेगा? तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, आपको पता होगा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कि जहाँ पे लिविंग स्टैंडर्ड के ऊपर फोकस किया जाता है, जहाँ पे पर कैपिटा इनकम के ऊपर फोकस किया जाता है, बराबर ना। तो यहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंदर जो कंट्री फर्स्ट होगी वो आ, ये पासपोर्ट इंडेक्स के अंदर भी ऊपर होगी, सिंपल, बराबर। अगर कोई कंट्रीज़ के बीच में टाई होती है तो ओके। तो आप आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने सब डेफिनेशंस प्रोवाइड किए कि किसको वीज़ा फ्री बोलते हैं, किसको वीज़ा ऑन अराइवल बोलते हैं, कहाँ पे वीज़ा रिक्वायर्ड है, वीज़ा रिक्वायर्ड किसको बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथोराइजेशन किसको बोलते हैं, बराबर ना, राइट। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently Stockholm International Peace Research Institute, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं सिपरी, उनके द्वारा एक रिपोर्ट लॉन्च किया गया है। ये सिपरी संस्था स्वीडन की एक संस्था है। उस रिपोर्ट का टाइटल क्या है? Top hundred arm producing and military services companies of 2021, right. तो इस रिपोर्ट के अंदर दुनिया की top hundred arm producing countries का यहाँ, आर्म प्रोड्यूसिंग कंपनीज का यहाँ पे लिस्ट अनाउंस किया गया है, राइट। और इस लिस्ट के अंदर इंडिया की दो कंपनी है, कौन कौन सी? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हाल और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेल, बराबर ना। अगर हाल की अगर बात करूँ तो हाल का रैंक 2021 के रैंकिंग में फोर्टी सेकंड आया है compare to the forty third in 2020। और बेल की अगर बात करूँ तो बेल का रैंक आया है सिक्सटी थर्ड पोजीशन 2021 के अंदर, 2020 के अंदर 69 था, तो दोनों ने इंप्रूव किया है, राइट। अगर मैं इस लिस्ट के बारे में बात करूँ तो टॉप हंड्रेड में से फोर्टी कंपनीज यूएस की है। टॉप हंड्रेड में से फोर्टी कंपनीज किसकी है? यूएस की है। आठ कंपनीज किसकी है? चाइना की। और छः कंपनीज किसकी है? रशिया की। अगर मैं आर्म प्रोड्यूसिंग कंपनीज की अगर मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा कंपनी जो टॉप में है, टॉप हंड्रेड में, उसमें से फोर्टी यूएस की, आठ चाइना की और सिक्स रशिया की। और भारत की कितनी है? दो, बराबर ना। अगर मैं सबसे टॉप कंपनी की बात करूँ, आर्म प्रोड्यूसिंग कंपनी, बराबर ना, तो लॉकहीड मार्टिन जो फर्स्ट नंबर पे जो यूएस की है, सेकंड नंबर पे रेथॉन टेक्नोलॉजीज यूएस की और थर्ड नंबर पे बोइंग यूएस की, बराबर ना। इंडिया का हाल फोर्टी सेकंड नंबर और सिक्सटी थर्ड पे बेल, ओके। तो आपको इतना ध्यान में रखना है, ओके। यस, अगर मैं ये टॉप हंड्रेड कंपनीज के रेवेन्यू के बारे में बात करूँ 2021 के अंदर, तो उन्होंने कितना रेवेन्यू किया है? 592 बिलियन डॉलर रेवेन्यू किया है 2021 के अंदर, बराबर ना, राइट। और अगर 2020 के कंपेयर करें तो 1.9% ज़्यादा किया है, बराबर, 1.9% ज़्यादा किया है, राइट, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा एक रिपोर्ट लॉन्च किया गया है। इस रिपोर्ट का नाम क्या है? ग्लोबल वेज रिपोर्ट 2022-23, the impact of the COVID nineteen and inflation on the wages and purchasing power, ये एक रिपोर्ट का टाइटल है। किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आईएलओ का द्वारा, बराबर ना। और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग उसने एस्टिमेट किया है कि global monthly wages fell in the real terms to the minus zero point nine percent in the first half of 2022।
देखो फ्रेंड्स, रिपोर्ट का टाइटल क्या है? ग्लोबल वेज रिपोर्ट 2022-23, the impact of the COVID nineteen and inflation on the wages. ये रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, बराबर ना। रिपोर्ट क्या प्रेडिक्ट कर रहा है कि फर्स्ट हाफ ऑफ 2022, मतलब अप्रैल टू सितंबर का जो क्वार्टर, अ, जो छः महीने थे, बराबर ना, उसमें मंथली वेजेस लोगों के माइनस जीरो पॉइंट नाइन परसेंट, अ, हुए हैं, बराबर, मतलब कम हुए हैं जीरो पॉइंट नाइन परसेंट से, बराबर ना। सेम, अ, अगर टाइम की बात करूँ 2021 की तो उससे कम हुए हैं जीरो पॉइंट नाइन परसेंट, बराबर ना। For the first time in the history century, ये दो, एक ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर पहली बार the real global wage growth has been negative. पहली बार इस सेंचुरी के अंदर ये, अ, ग्लोबल वेज ग्रोथ है ना वो नेगेटिव हुआ है। अगर मैं एशिया पैसिफिक रीजन के बारे में बात करूँ तो 2021 के अंदर वेज ग्रोथ कितना हुआ था? 3.5%, और ये फर्स्ट हाफ ऑफ 2022 के अंदर कितना ग्रोथ हुआ है? 1.3% पॉजिटिव ग्रोथ हुआ है एशिया पैसिफिक रीजन के अंदर, बराबर ना। अगर मैं जी ट्वेंटी के डेवलप कंट्रीज़ के बारे में बात करूँ, जी ट्वेंटी के अंदर टोटल 19 कंट्रीज़ और एक यूरोपियन यूनियन है, और उसमें से बहुत सारी डेवलप कंट्रीज़ है, सो बहुत सारी डेवलपिंग कंट्रीज़ है, बराबर ना। तो अगर मैं जी ट्वेंटी के डेवलप एडवांस कंट्रीज़ की अगर बात करूँ तो 2022 के फर्स्ट हाफ के अंदर उनका ग्रोथ हुआ है minus two point two percent, negative growth हुआ है। अ, और अगर मैं इमर्जिंग कंट्रीज़ की बात करूँ जी ट्वेंटी के, तो उनका 2022 के फर्स्ट हाफ के अंदर पॉजिटिव ग्रोथ हुआ है 0.8% से। मतलब ये रिपोर्ट क्या कहना चाहता है कि डेवलप कंट्रीज़ के अंदर वेजेस लोगों को कम मिल रहे हैं कंपेयर टू प्रीवियस ईयर, बराबर ना। अगर मैं कंपेयर करूँ तो डेवलपिंग कंट्रीज से, बराबर ना, राइट। और ये रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। कहाँ पे उसका हेडक्वार्टर? जिनीवा, स्विट्जरलैंड के अंदर। ओके फ्रेंड्स, तो आपको इस रिपोर्ट के बारे में इतना डेटा आपको पता होना चाहिए। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently food and agriculture organisation of the UN recently release a report. Report का टाइटल क्या है? The future of the food and agriculture drivers and triggers for the transformation. ये रिपोर्ट का टाइटल है future of the food and agriculture और उसके ड्राइवर्स और ये ट्रिगर्स कौन-कौन से होंगे इस, अ, फूड एंड एग्रीकल्चर के ट्रांसफॉर्मेशन के, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। और रिपोर्ट किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जो यूएन की एक संस्था है, बराबर ना। रिपोर्ट क्या बोल रहा है? वो क्लेम कर रहा है कि if the current agri food system don't change, अगर ये यही सिचुएशन में एग्री फूड सिस्टम चलती रहेगी, the world will be continue to experience the persistent food insecurity, resource degradation and the unsustainable economic growth. अगर इसी तरीके से फूड एग्री फूड सिस्टम चलती रहेगी जो अभी चल रही है, तो जो वर्ल्ड है वो क्या फेस करेगा? Food insecurity, resource degradation and unsustainable economic growth face करना पड़ेगा।
If considerable efforts are not taken to hold the current trends, there will be a 10 billion people in the world by 2050, creating an unimaginable burden to feed. ऐसा बोल रहा है कि अगर, अगर कोई स्टेप नहीं लिए जाएंगे, बराबर ना, ये एग्री फूड सिस्टम्स के अंदर, तो 2050 तक 10 बिलियन लोग वो फूड इनसिक्योरिटी के अंदर आ जाएंगे, बराबर। उनके ऊपर, अ, शाम को क्या खाना है वो एक बोझ बन जाएगा, सिंपल, बराबर ना, राइट। तो इसके लिए, अ, स्टेप्स लेने हैं, बराबर, ये फूड इनसिक्योरिटी को फेस करने के लिए, ये रिपोर्ट ऐसा कह रहा है, बराबर ना। ओके, अगर मैं इस रिपोर्ट के बारे में बात करूँ, रिपोर्ट का टाइटल क्या है, the future of the food and agriculture. ये report food and agriculture organisation हर साल, अ, बनाती है, अ, ताकि हम ट्रैक कर सके कि भी हम किस तरीके से इस, अ, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर आगे बढ़ रहे हैं, बराबर ना। ओके, ये रिपोर्ट के अगर की ऑब्जर्वेशंस की अगर बात करूँ तो report warns that the world is tremendously off track. पूरा वर्ल्ड है ना वो ऑफ द ट्रैक है, ट्रैक से बाहर निकला हुआ है in meeting the sustainable development goals. तो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हमने डिसाइड किए हैं, बराबर, पूरे वर्ल्ड ने, वो उसको अचीव करने के लिए हम सही तरीके से स्टेप्स ही नहीं ले रहे हैं। ये रिपोर्ट ऐसा वार्न कर रहा है। रिपोर्ट उसके अलावा 18 interconnected socio economic and environment elements के बारे में यहाँ पे फोकस कर रहा है और इन एलिमेंट्स को यहाँ पे इस रिपोर्ट के द्वारा ड्राइवर्स बोला गया है कि भाई, आ, ये जो 18 एलिमेंट्स है ना वो ड्राइवर्स है, अ, एग्री फूड सिस्टम्स के, बराबर। अगर आप उसके ऊपर काम करोगे, बराबर ना, तो, अ, हम कुछ बेहतर कर सकते हैं, राइट। कौन कौन से ड्राइवर्स हैं, तो कि भाई poverty and inequality, geo, geopolitical instability, resource degradation, scarcity and climate change, उसमें से कुछ ड्राइवर्स यहाँ पे बताए गए हैं, राइट। उसके अलावा ये तो हमने ड्राइवर्स के बारे में बात की, लेकिन ट्रिगर्स कौन कौन से हैं, बराबर ना। तो ट्रिगर्स कौन कौन से हैं, ट्रिगर्स फॉर ट्रांसफॉर्मेशन, तो भाई इंप्रूव गवर्नेंस, हमको गवर्नेंस अच्छा करना पड़ेगा। क्रिटिकल एंड इन्फॉर्म कंज्यूमर, हमको ऐसे कंज्यूमर इन्फॉर्म रहना पड़ेगा कि भाई हमको कौन सा फूड चाहिए और कौन सा फूड हमको ग्रो करना है वगैरह वगैरह। Better income and wealth distribution, जो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर जो किसान काम कर रहे हैं, बराबर ना, उनको भी, अ, जो मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर के अंदर जितना पैसा मिलता है उतना भी उनको मिलना चाहिए। और उसके अलावा इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज का हमको यूज़ करना पड़ेगा। ये कुछ ट्रिगर्स है, बराबर ना। तो ड्राइवर्स एंड ट्रिगर्स के बारे में यहाँ पे बताया गया है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, उसका हेडक्वार्टर है रोम, इटली के अंदर। बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है फ्रेंड्स, बराबर ना। ओके, ओके, हमारे नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली होलसेल प्राइस इंडेक्स वो ड्रॉप हुआ है, कितना, 21 मंथ लो, 21 महीने में सबसे कम हुआ है, कितना हुआ है, 5.85%। कब हुआ, नवंबर 2022 के अंदर। इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। दे-, देखो वैसे ही न्यूज़ डायनेमिक है, आप जब भी एग्जाम होगी तब आपको उसके पहले देखना है कि भाई हमारा होलसेल प्राइस इंडेक्स कितना है। लेकिन होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या होता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या होता है, वो आपको पता होना चाहिए, बराबर ना। देखो फ्रेंड्स, जब भी कोई चीज़ प्रोड्यूस होती है, मैन्युफैक्चर होती है, तब सबसे पहले वो जाती है होलसेलर के पास।
फिर होलसेलर के पास से फिर वो रिटेलर के पास जाती है और रिटेलर के पास से फिर वो कहाँ पे जाती है, कंज्यूमर के पास, बराबर ना, राइट। होलसेल के पास से फिर वो कहाँ पे जाती है, रिटेलर के पास, और रिटेलर के पास से फिर वो कहाँ पे जाती है, कंज्यूमर के पास, बराबर ना। तो दो टाइप के इंडेक्स होते हैं, एक तो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और एक है होलसेल प्राइस इंडेक्स, बराबर ना। तो ये होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या मेजर करता है कि भाई एज अ होलसेलर, होलसेलर अगर फॉर एग्जांपल कोई चीज़ को, अ, कोई चीज़ का प्राइस अगर मैं सौ रुपया दे रहा था पहले, एक साल पहले, और आज मैं एक सौ छः रुपया दे रहा हूँ, मतलब मैं, मुझे कितना ज़्यादा दे, दे देना पड़ रहा है, सिक्स परसेंट, सिक्स परसेंट। तो ये इन्फ्लेशन है लेकिन होलसेलर्स के लिए, बराबर ना। क्योंकि जैसे मतलब फॉर एग्जांपल पहले कोई प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होकर सौ रुपये में मिल रही थी, अभी वो कितने रुपये में मिल रही है, एक सौ छः रुपये में, मतलब ये इन्फ्लेशन हुआ है लेकिन किसके लिए, होलसेलर्स के लिए, राइट। और as a consume, as a consumer अगर मैं कोई चीज़ के लिए पहले सौ रुपया ले दे रहा था और अभी मुझे एक सौ सात रुपया देना पड़ रहा है, बराबर ना, तो मुझे सात रुपये ज़्यादा देना पड़ रहा है, राइट। तो ये भी इन्फ्लेशन है, कितना, सेवन परसेंट, लेकिन ये कौन से पॉइंट के ऊपर है, कंज्यूमर के पॉइंट के ऊपर। और ये जो इन्फ्लेशन जो मेज़र किया जाता है ना, वो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को देख के ही मेज़र किया जाता है, राइट, होलसेल प्राइस इंडेक्स को देख के नहीं। लेकिन यहाँ पे होलसेल प्राइस इंडेक्स का यहाँ पे डेटा दिया है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स वो दो हज़ार इक्कीस, अ, सॉरी नवंबर दो हज़ार बाईस के अंदर कितना हुआ है, 5.85% बढ़ा है, बराबर। मतलब ये होलसेलर लेवल के ऊपर इन्फ्लेशन कितना बढ़ा है, 5.85% नवंबर 2022 के अंदर। अगर मैं सेम पीरियड नवंबर 2021 की बात करूँ तब कितना बढ़ा था, 14.87%। तो अभी बहुत ही कम हो गया है और 21 मंथ लो हुआ है इस बार, इसलिए इंपॉर्टेंट है, बराबर ना। आई थिंक समझ में आया होगा। अक्टूबर महीने में कितना था, 8.39% था डब्ल्यू पी आई। अगर हम अक्टूबर 2021 को कंपेयर करें तो यहाँ पे अगर हम नवंबर 2021 को कंपेयर करें तो नवंबर 2022 में कितना हुआ है, 5.85% बढ़ा है, बराबर ना। ओके ओके, जैसे मैंने अभी बात की कि कंज्यूमर लेवल पे जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स होता है जिसको हम, अ, कंसीडर करके इन्फ्लेशन को मेजर करते हैं, बराबर ना, तो वो नवंबर 2022 के अंदर कितना था, 5.88% इंक्रीज हुआ था। देखो आरबीआई के अकॉर्डिंग भारत के अंदर इन्फ्लेशन कितना बढ़ना चाहिए, 2% से लेके 6% तक, यही रेंज में होना चाहिए। और नवंबर 2022 के अंदर ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स मतलब इन्फ्लेशन कितना था, 5.88% बढ़ा था। और ये लगभग एक साल के बाद इन्फ्लेशन 6% के अंदर में आया था नवंबर 2022 के अंदर, इसके लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बराबर ना, राइट। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली एक एक्सरसाइज हुई। एक्सरसाइज का नाम क्या है? काजिंद 2022। कौन सी दो कंट्री के बीच में हुई? इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में। तो इसके बारे में बात करते हैं। तो अभी रिसेंटली सिक्स्थ एडिशन हुआ इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में। एक जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, उसका नाम है काजिन 2022, राइट। और कहाँ पे हुआ? मेघालय के अंदर, राइट। और इस एक्सरसाइज का एम क्या है? To boost the bilateral relationship between the India and Kazakhstan. और यहाँ पे ये मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, तो इंडिया की तरफ से किसके द्वारा पार्टिसिपेट किया गया है? 11 गोरखा राइफल्स के द्वारा पार्टिसिपेट किया गया है। और, अ, कहाँ पे हुआ ये एक्सरसाइज? मेघालय के अंदर। अगर मैं इस एक्सरसाइज के बारे में बात करूँ तो exercise will improve the military relations, utilize the each other's best practices and promote the ability to collaborate while, while undertaking the counter-terrorist operations in the semi-urban or the jungle scenarios under the UN Peace Enforcement Mandate. देखो, यूएन जो यूएन की जो मेंबर कंट्रीज है ना, उन्होंने एक मैंडेट साइन किया है शांति को बनाए रखने के लिए, यूएन पीस इन्फोर्समेंट मैंडेट। तो इस मैंडेट को फॉलो करने के लिए यहाँ पे, अ, अलग-अलग कंट्रीज़ के बीच में एक्सरसाइज होती रहती है। और ये जो एक्सरसाइज हुई उसके अंदर, अ, किस तरीके से आप कोऑपरेशन से एक दूसरे का, एक दूसरे का साथ देना है, अ, ड्यूरिंग द वॉर पीरियड। उसके अलावा, अ, जो काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन है उसके बारे में यहाँ पे सिखाया गया है, राइट। और उसके अलावा जो जंगल सिनारियोज है, बराबर, वहाँ पे किस तरीके से काम करना है, किस तरीके से, अ, सिचुएशन को हैंडल करना है, वो इस एक्सरसाइज के अंदर सिखाया जाता है, बराबर ना, राइट। ये, अ, जो एक्सरसाइज हुई काजिन उसके अंदर, बराबर। उसके अलावा ये एक्सरसाइज का सिक्स एडिशन है, राइट। 2016 के अंदर जब ये एक्सरसाइज स्टार्ट हुई थी, बराबर ना, तब उसका नाम क्या था? एक्सरसाइज प्रबल दोस्ती। इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में जो एक्सरसाइज ये जब स्टार्ट हुई थी 2016 के अंदर, तब उसका नाम क्या था? एक्सरसाइज प्रबल दोस्ती। 2018 के अंदर उसका नाम चेंज करके क्या रखा गया? काजिंद रखा गया है, बराबर ना। अगर मैं कजाकिस्तान की बात करूँ तो उसका कैपिटल कौन सा है? अस्ताना। और करेंसी क्या है? कजाकिस्तानी टेंगे। ओके, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा। नवंबर, दिसंबर, जनवरी महीने के अंदर बहुत ही एक्सरसाइज होती है और हर, हर एक एक्सरसाइज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बराबर ना, राइट। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली नीति आयोग का जो अटल इनोवेशन मिशन है और यूएनडीपी, यूएन डेवलपमेंट प्रोग्राम, उन दोनों ने पार्टनरशिप करके यूथ कोलैब अभी एस्टेब्लिश किया है। किसके लिए? सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए। उसके बारे में बात करते हैं। अगर मैं यूथ कोलैब की बात करूं तो यूथ कोलैब सबसे पहले कब लॉन्च किया गया था? 2017 के अंदर। किसके द्वारा? यूएनडीपी और सिटी फाउंडेशन के द्वारा। It is operational in the 28 countries and territories in the Asia and Pacific. Asia and Pacific के टोटल 28 कंट्रीज के अंदर ये यूथ कोलैब, ये इनिशिएटिव यूएनडीपी के द्वारा लॉन्च किया गया था 2017 के अंदर in partnership with the Citi Foundation.
In 2019, Youth CoLab, the largest youth social entrepreneurship movement in Asia and the Pacific, was launched as an initiative by the UNDP India in partnership with the Atal Innovation Mission Niti Aayog. ये यूथ कोलैब इंडिया के अंदर पहली बार लॉन्च नहीं किया गया है, सबसे पहली बार कब लॉन्च किया गया था? 2019 के अंदर। तो उसके लिए यूएनडीपी ने किसके साथ पार्टनरशिप की थी यूथ कोलैब को इंडिया के अंदर, अ, लॉन्च करने के लिए? अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग के साथ पार्टनरशिप की थी, बराबर, 2019 के अंदर। तो ये जो यूथ कोलैब इनिशिएटिव है ना, वो फिफ्थ यूथ कोलैब इनिशिएटिव है 2022-30 पीरियड के लिए, बराबर ना। तो एक इनिशिएटिव का नाम है यूथ कोलैब, बराबर ना, राइट। किसका इनिशिएटिव है? यूएनडीपी का। कब लॉन्च किया गया था? 2017 के अंदर, राइट। इंडिया के अंदर कब लाया गया? 2019 के अंदर। और इंडिया के अंदर लाने के लिए अटल इनोवेशन मिशन के साथ पार्टनरशिप किया गया, जो नीति आयोग का मिशन है। तो नीति आयोग की अगर आपको बात करूँ, नीति आयोग के, अ, अभी चेयरमैन कौन है, सीईओ कौन है नीति आयोग के सीईओ? परमेश्वरन अय्यर, पी अय्यर। और अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग के अंडर में जो अटल इनोवेशन मिशन है उसके मिशन डायरेक्टर कौन है? चिंतन वैष्णव। कौन है? चिंतन वैष्णव, बराबर। तो ये अटल इनोवेशन मिशन नाम से ही पता चलता है वो किसके ऊपर फोकस करता है, इनोवेशंस के अंदर। तो ये जो स्कूल्स के अंदर जो लेबोरेटरीज बनाई गई है जहाँ पे मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में सिखाया जाता है, तो ये जो लेबोरेटरीज बनाने का काम है कि जहाँ पे मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिखाया जाता है, तो वो कौन से मिशन के अंडर में बनाया जाता है? अटल इनोवेशन मिशन के अंडर में, बराबर ना, राइट। तो लेबोरेटरीज को यहाँ पे डेवलप किया जाता है इस मिशन के अंडर में। वहाँ पे, अ, ऐसा गोल है इस मिशन का कि जो भी चाइल्ड स्कूल एजुकेशन से बाहर निकले तब उनके पास बेसिक स्किल हो ये मशीन लर्निंग की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। जैसे, अ, पुराने ज़माने में कंप्यूटर की स्किल थोड़ी सी बेसिक लर्निंग हमको, अ, स्कूल लेवल पे सिखाई जाती थी, उसी तरीके से अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मनी-, मशीन लर्निंग के बारे में सिखाया जाएगा स्कूल लेवल पे। कौन से मिशन के अंडर में? अटल इनोवेशन मिशन के अंडर में, बराबर ना, राइट। तो अभी इस, अ, यूथ को लैब के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे यूथ को लैब के अंदर और ख़ास करके फिफ्थ एडिशन के अंदर सोशल इंटरप्रीनर्स को यहाँ पे सपोर्ट करने की बात है, उनको इंकरेज करने की बात है, उनको फाइंड करने की बात है कि भाई सोशल इंटरप्रीनर्स को पहले फाइंड किया जाएगा और उनको इंकरेज किया जाएगा कि आप ऐसे प्रोडक्ट बनाओ कि जो सोसाइटी को डेवलप करे। हम आपको फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे, हम आपको टेक्निकल सपोर्ट करेंगे, आपको टेस्टिंग सुविधा प्रोवाइड करेंगे, लेकिन आप जस्ट प्रोडक्ट बनाओ। और अगर मैं इस fifth edition of the youth CoLab की अगर बात करूं तो इस fifth edition of the youth CoLab के अंदर क्या किया जाएगा कि ऐसे सोशल, अ, इंटरप्रेन्योर्स को फाइंड किया जाएगा और उनको इंकरेज किया जाएगा कि जो एक अर्ली स्टेज सोशल कंपनी चलाते हैं, इनोवेशंस करते हैं in the field of this category. कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर कि या तो वो अपनी कंपनी के माध्यम से डिजिटल और फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोवाइड कर रहे हैं, जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट कर रहे हैं, वुमेन एम्पावरमेंट को प्रमोट कर रहे हैं, वो फिनटेक सॉल्यूशंस को डेवलप कर रहे हैं, focus on the biodiversity conservation. Biodiversity conservation के ऊपर कोई फिनटेक सॉल्यूशन, मतलब फॉर एग्जांपल किसी को जू बनाना है तो अगर उसको लोन चाहिए तो उसको ईजिली ईजिली लोन मिल सके, इसके लिए कोई फिनटेक सॉल्यूशंस डेवलप करना है, राइट। उसके अलावा सर्कुलर इकोनॉमी को वो प्रमोट कर रहे हैं। उसके अलावा वो उनका जो कंपनी है वो वो life life style for the environment को फोकस कर रहा है, बराबर ना। तो ऐसे सोशल इंटरप्रीनर्स को यहाँ पे टेक्निकल और फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा, यहाँ पे लेबोरेटरीज प्रोवाइड की जाएगी इस इनिशिएटिव के माध्यम से, ताकि वो अपने प्रोडक्ट को और अच्छी तरीके से बाहर डेवलप कर सके, बराबर ना। तो ये इनिशिएटिव था वैसे यूएनडीपी का, लेकिन उसको इंडिया के लाने, इंडिया के अंदर लाने के लिए यहाँ पे अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग के साथ उसने पार्टनरशिप की है, ताकि उसके अंदर में जितनी भी स्कूल्स में जो लैब बनाई गई है उस लैब के अंदर ये सोशल इंटरप्रीनर्स अपने प्रोडक्ट को वहाँ पे टेस्ट कर सके, सिंपल, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently ministry of commerce and industry के द्वारा एक्सपांड किया है the scope of the remission of the duties and taxes on the exported products scheme. कब तक ये एक्सपांड किया गया है? 15 दिसंबर से 30 दिसंबर 2023 तक। 15 दिसंबर 2022 से लेकर 30 सितंबर 2023 तक ये स्कीम को एक्सपांड किया गया है। ये एक्सपांशन के अंदर क्या किया गया है कि कुछ सेक्टर्स को ऐड किया गया है। पहले इस न्यूज़ को समझने से पहले ये स्कीम क्या है उसके बारे में देखते हैं। आपको भी पता होगा फ्रेंड्स कि जब भी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होता है तब कौन सी ड्यूटी लगती है? कस्टम ड्यूटी लगती है, बराबर ना। तो यहाँ पे ऐसा बोला गया है कि अगर आप कुछ चीज़ों का एक्सपोर्ट करोगे ना तो आप जो उसके ऊपर ड्यूटी पे कर रहे हो वो आपको बाद में रेमिट हो जाएगा, वो आपको बाद में उसका रेमिशन मिल जाएगा, राइट। तो यहाँ पे अभी तक 8731 एक्सपोर्टेड आइटम्स के ऊपर अभी तक रेमिशन मिल जाता था और अभी उस आइटम्स के अंदर कुछ एडिशन किया गया है और अभी 10,342 आइटम्स को अगर आप एक्सपोर्ट करोगे तो आपको, आप जो भी ड्यूटी पे करोगे वो आपको रेमिट मिल जाएगा। ऐसा यहाँ पे ministry of commerce and industry के द्वारा बताया गया है। और ये जो प्रोडक्ट्स जो यहाँ पे बढ़ाई गई है वो कौन से सेक्टर की प्रोडक्ट्स है? Chemical sector, pharmaceutical sector, export of the articles of the iron and steel sectors की, बराबर ना। तो ये सेक्टर्स की प्रोडक्ट को यहाँ पे शामिल किया गया है कि अगर आप इस सेक्टर्स के प्रोडक्ट्स को अगर आप एक्सपोर्ट करोगे तो आप जो भी ड्यूटी पे कर रहे हो वो आपको बाद में रेमिट मिल जाएगा। तो उसका एडिशनल खर्चा सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर कितना होगा इस स्कीम का? 1000 करोड़, ये सेक्टर्स को ऐड करने के बाद, बराबर ना, राइट।
ये स्टेप क्यों लिया गया? क्योंकि 2022 के अक्टूबर महीने के अंदर एक्सपोर्ट हमारा डिक्लाइन हुआ है बाय मोर देन 16% से डिक्लाइन हुआ है, राइट। और कितना हुआ है? 30 बिलियन डॉलर, और mark for the first time in 20 month, बराबर ना। तो इतना कम एक्सपोर्ट हमारा 20 महीने के अंदर पहली बार हुआ है और इसके लिए ये स्टेप लिया गया है, बराबर ना, सिंपल। अगर मैं इस रेमिशन ऑफ ड्यूटी और taxes on the export product scheme के बारे में बात करूँ तो ये कब लॉन्च किया गया था? फर्स्ट जनवरी 2021 को लॉन्च किया गया था। It refunds embedded central, state and local duties and taxes to the exporters that were previously not rebated और रिफंडेड, बराबर ना। एक्सपोर्टर्स, ऐसे एक्सपोर्टर्स को यहाँ पे कवर किया गया जिनको पहले जो स्कीम थी, पहले कौन सी स्कीम थी? Merchandise export from the India scheme, वो उस स्कीम के अंदर में वो लोग नहीं शामिल हुए थे और उन लोगों को यहाँ पे शामिल किया गया है। और बहुत सारी जो टैक्सेस और ड्यूटीज़ उनके ऊपर लगते हैं प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करने पे, और वो यहाँ पे रिबेट करने की बात चल रही है, बराबर ना। कब लॉन्च किया गया? 2021 के अंदर, किसके द्वारा? Ministry of commerce and industry के द्वारा। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत ही अच्छा समझ में आया होगा, राइट। और ये रिबेट कौन प्रोवाइड करता है? तो rebate is provided as a transferable electronic scrip by the central board of the indirect taxes and custom के द्वारा रिबेट प्रोवाइड किया जाता है, बराबर ना, सिंपल। ओके ओके, तो आई थिंक फ्रेंड्स आज की सभी न्यूज़ के अंदर आपको अच्छे समझ में आया होगा friends. Thank you friends, bye.